अभिशेक की ऐलिमिनेशन पर गाईज एक बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है जी हाँ अंकिता लोखंडे के कंधे पर बंदूक रखकर अभिशेक का ऐलिमिनेशन होगा इस वक्त की बड़ी अपडेट गाईज आपको पूरी अपडेट बताते हैं दरसल आपको पता होगा कि गाईज यहाँ पर अभिशेक कुमार ने बिग बोस का एक बहुत ही एहम रूल है उसको ब्रेक किया है हाला कि उसको खुद पता नहीं कैसे उसका हाथ उठ गया क्योंकि जिस तरह से उसको पूक किया जा रहा है पिछले हपते से लेकर अब तक इशा और समर्थ के दवारा तो उठना तो बनता था लेकिन ऐसे में बिग बोस का ये रूल भी ब्रेक हुआ है बिग बोस क्या करते हैं तीन कंटेश्टन को अंकिता मनारा और इसके साथ साथ अरुन को भुला लेते हैं और उन से सला लेते हैं लेकिन साथ में बिग बोस एक हिंट भी देते हैं और बोलते हैं कि अभी शेक है थपड़ मारने से पहले उसने बोला था कि मेरा हाथ उठ जाएगा तो कहीं न कहीं बिग बोस हिंट इस चीज़ का दे रहे थे कि यहाँ पर अभी शेक कुमार गलत है अभी शेक कुमार ने रूल ब्रेक किया है और बिग बोस की ये चीज़ देखकर लग रहा करना खुद चाथते हैं लेकिन भईया घरवालो पर फैक देते, आप देख रहे हैं, तीछ आरे ऐल्यूनेशन इस तरह से हुए हैं, घरवालो पर फैक बाहर कर देते हैं, टास्क वास करक लेथे हैं और इस बार भी यही चीज़ें बताई जा रही है कि ऐसी हो सकती है कि अंकिता लोखंडे कैप्टन है घर की और उसको बोला जाएगा कि भाया यहाँ पर आपके इसाब से अभी शेक कुमार ने रूल ब्रेक किया है उसको घर जाना चाहिए या फिर नहीं तो एक टास्क दिया जाएगा जिसके जरिये यहाँ पर अभी शेक कुमार का ऐलिमनेश हो सकता है यह अपडेट गाइज अभी चीजे निकल के सामने आ रही है सोर्सिज के दवारा कि भाया इसकी पलानिंग है बिग बोस की टीम मेकर्स कर रहे हैं तो मेरे साब ची यहाँ पर अगर अंकिता ऐसी करती है ना तो अंकिता को नहीं बदा कि बाहर उसकी कितनी तगड लेकिन ऐसे में अब देखना होगा क्या होता है ऐसे में अगर अभी शेक का इलिमिनेशन होता है ना तो भाई सब तगडी वाली ट्रोलिंग होने वाली है क्योंकि जो अभी शेक की फैन फलोविंग है ना वो भाया उबाल मार रही है उबाल जैसे पानी में दूद में उब अगर ऐसा होता है ना तो भाईया फाड़ ये रग देंगे फैंस मुझे ऐसा लग रहा है फिलाल देखते हैं क्या होता है आप जरूर बताइएगा क्या अभी शेक कुमार का एलिमिनेशन होता है अगर अंकिता लोखंडे अभी शेक कुमार को बाहर करती है कि वो रात भी खि कुमेट बोक्स में अपनी राय जरूर दे और इसके साथ गैस आप हमें फॉलो और सब्सक्राइब कर लें अभी झाल झाल